आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि जब हम PC बिल्ड करते हैं तो Motherboard Purchase करते समय, हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना होगा कौनसे brand का Motherboard हमारे PC के लिए Best है, Motherboard में कौन-कौन से ports है, जिसे हमें देख करके Purchase करना होगा साथी जब हम PC बिल्ड करते हैं तो motherboard purchase करते समय हमें यह ध्यान रखना होगा कि जब भी हम motherboard select करें तो वो motherboard future proof है की नहीं यानि अगर future में उस motherboard में किसी भी तरह का upgradation आप करना चाहे तो उस motherboard में वो support करेगा या नहीं करेगा साथी वो कौन-कौन से feature है जिसे हम motherboard purchase करते समय ध्यान दे जिससे कि हम बहतर motherboard का selection कर सके इस वीडियो में आपको motherboard purchase करने के बारे में सारा detail information देने वाला हो नमस्कार में रवी स्वागत है आपका हमारे channel Insil Computer में वेने रहे वीडियो में लाज से तक स्टार्ट करते है आज का यह वीडियो क्यों हमें motherboard बढ़िया brand की बढ़िया quality की या future proof लेना ज़रूरी है क्योंकि हमारे motherboard में ही PC का सारा component connect होता है तो जितना अच्छा motherboard हमारे PC में होगा उतना अच्छा performance हमारे computer को मिलेगा इसलिए जब भी आप PC बिल्ड करवाई या computer purchase करें तो उसे मैं ध्यान रखे कि आप अपने computer में एक बढ़िया brand का बढ़िया quality की future proof motherboard install करवाए जिसे आपके computer में लगे सभी components का बहुत ही बढ़िया experience हो सके तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि motherboard में सबसे best brands कौन कौन से है तो number 1 पे जो brand है वो है gigabyte, number 2 पे जो brand है वो है Asus, number 3 पे जो brand है वो है MSI और number 4 पे जो brand है वो है Asrock इस सभी brands के motherboard काफी बढ़िया quality की motherboard बनाते हैं, components इस्तिमाल करते हैं साथे इन सबे कंपनियों की motherboard आपको बैतर performance, बैतर output निकाल के देती है इन कंपनियों का rating review भी काफी अच्छा है, साथे इन कंपनियों का service भी बहुत बहतरीन है साथे साथ इन कंपनियों का motherboard काफी लंबे समय तक चलता है हम बात कर लेते हैं, PC build करवाते समय जो motherboard का selection होता है उन motherboard के selection पे हमें किन-किन बातों का ध्याम रखना है motherboard select करते समय हमें ध्यान रखना है कि हमारा requirement क्या है क्योंकि बिना ये जाने हम अपने लिए एक बड़िया सा motherboard select नहीं कर सकते आपको पता होना चाहिए कि आप जो PC build करवा रहे है उस PC build में आपका requirement क्या है क्योंकि अगर आप particular gaming section के लिए motherboard लेना चाहरे है तो उसके लिए motherboard अलग होगा अगर आप editing होगा रहे है, कोई high end काम करने के लिए motherboard लेना चाहरे है आपके लिए best होगा तो फिलाल के लिए मैं आपको एक motherboard को दिखा देता हूँ कि motherboard में कौन-कौन से parts connect होते हैं कहां पर होते हैं और आपको किन-किन बातों का धहन रखना है तो यह जो section होता है यह motherboard के processor का section होता है अगर आप अभी latest configuration में build करवाना चारे तो 14th generation तक का market में प्रोसेसर चल रहा है Intel variant में और AMD variant में 8th generation तक का processor market में आ चुका है अब मैं आपको processor के बारे में ज्यादा detail नहीं बताऊँगा कि generations क्या होते हैं कौन सा लेना सही होगा नहीं होगा वेडियो बहुत ही लंबा हो जाए क्योंकि हम motherboard के बारे में बात कर रहे हैं तो पहले हम motherboard के बारे में ही समझ लेते हैं तो यह जो section होता है यहाँ पर प्रोसेसर इस्टॉल करते हैं यह जो section होता है यहाँ पर आप ग्राफिक्स कार्ड या किसी भी तरह का PCI Slot में कोई भी कार्ड इस्तिमाल करना ग्राफिक्स कार्ड साउंड कार्ड लेंकर तो आप यहाँ पर इस्तिमाल कर सकते हैं यह जो section होता है वो SSD का section होता है NV, NV या M.2 SSD आप इसमें इंटॉल कर सकते हैं ताति यह जो कुछ port होते हैं यहाँ पर आप हार्ड रही बगरा कनेक्ट कर सकते हैं उसका port होता है और यह जो दो section है यहाँ पर आपको power supply से motherboard में power input मिलता है साथी साथ इसके front में कई सारे आपको input की options देखने को मिलते हैं USB, HDMI, VGA, PS2, LAN cable या sound का port तो यहाँ पर जितने भी ports है वो आपको motherboard के front panel में देखने को मिलते हैं तो यह basic motherboard का overview हो गया हलाकि detail में जानना है तो यहाँ पर आप diagram देखके समझ सकते हैं कि किसमें क् motherboard में पहला section होता है वो होता है प्रोसेसर का तो जाइसी बात है जब भी आप motherboard select करें तो आपको एक ऐसा motherboard select करना है जिसमें अभी आप कोई सावी processor इस्तिमाल क्यों ना कर रहे हो future में अगर इसी motherboard में आपको processor upgrade करना रहा तो इस motherboard में maximum processor का support आपको check करना example के लिए अगर आप 12 generation में processor i3 का इस्तिमाल कर रहा है तो आपको ध्यान रखना होगा कि future में अगर आपको इस motherboard में i9 तक का processor upgrade करना हुआ तो इसी motherboard में आप i9 तक के processor को upgrade कर सके है जैसे कि इसमें option दिया हुआ है Intel का LGS 1700 socket support करेगा यानि इस motherboard में 12 और 13 दोनों generation के processor support कर जाएगे अब फिलहाल हम जो प्रोसेर के बारे में बात कर रहे हैं तो मैंने आपको बता दिया इस motherboard में आपको 12 13 जरेशन तक के processor का support दिया है i3 से लेकर के i9 तक के processor को आप इसमें लगा सकते हैं साथी आपको ध्यान रखना है कि आप अपने motherboard में maximum memory कितना लगा सकते हैं जैसे इसमें RAM का 4 slot दिया हुआ यानि कि इस motherboard में आप 4 RAM के stick को इस्तिमाल कर सकते हैं साथी आपको ध्यान रखना है maximum RAM support कितना दिया है इसमें जैसे कि DDR4 RAM support करेगा dual channel का option दिया यानि कि dual channel का pair बना करके आप RAM इस्तिमाल कर सकते हैं यानि कि आगर आप 16 GB का एक RAM इस्तिमाल करते हैं तो 16 into 4, 64 GB तक का RAM आप इस motherboard में इस्तिमाल कर सकते हैं उसके बाद आपको इसमें NVMe का slot मिलता है NVMe M.2 का दो slot देखने को मिलता है एक slot यहाँ पर दिया हुआ है और दूसरा slot यहाँ पर दिया हुआ यानि NVMe SSD अभी के सर्में में motherboard में यह option होना बिल्कुल ज़रूर यह है क्योंकि अगर आपको regular performance के लि होता ही है आपको दियान रखना PCI Express का slot हो तो ज्यादा बहतर है उसमें आपका बहतर आर्टू टेकाल के देता है अगर फ्यूचर में अगर आप ग्राफिक्स कार्ड वगरा इंस्टॉल करना चाहते है या अभी आगर आप ग्राफिक्स कार्ड लगाना चाहते है तो इस वा कंप्यूटर से बारा डिस्प्ले करने का आपसर मिल जाएगा आपको जितना लेटेस्ट पोर्ट का अवे रिक्वाइरमेंट है वो सभी पोर्ट आपके मदरवोर्ड में होने चाहिए एक्जाम्पल के लिए HDMI का आपसर होना चाहिए जो बेसिक फंक्सन है उसके बाद अग कीबूर्ड माउस वगर इस्तिमाल करना चाहिए तो इसील कर सकते हैं साथी साथ RJ45 का हाई स्पीड का गीगा बिट का आपको पोर्ट मिलना चाहिए जैसे इसमें 2.5 जी इथरनेट पोर्ट का उप्शन दिया है तो आप इस पे अच्छी तरह हाई स्पीड में इंटरनेट क इस्तिमाल कर सकते हैं साथी साथ यह बेसिक ऑडियो जैक है यानि कि स्पीकर वगारा कनेक करना हुआ तो यह पोर्ट आपको लगबग हर मदरबूर्ड में देखने को मिल जाते है तो यह बेसिक फीचर है जो की हर मदरबूर्ड में होना चाहिए अब एक्जांपल के लिए अब गराम गीगाबाइट का मदरबूर्ड देखें अब बेसिक फीचरी मृट्य टास्किंग के लिए इस्तिमाल करना चाहिए तो इसमें एक्ज एक्सो दस जो मदरबूर्ड है इसमें आपको हाई सपूर्ट दिया हुआ है थाटीन फुर्ट इन और ट्विल्ट जैनल का राम इस्तिमाल कर सकते हैं यानि इसमें आपको दो ही राम देखने को मिलते हैं यानि कि आज़र आप 16GB का दो राम लगाते हैं तो आप 22GB तक का राम इसमें लगा सकते हैं चाहिए इस मदरबूर्ड में आजए 45 का लैंड हाई स्पीड में आप्शन दिया है एन्वी में प उसके बाद में जाये तो में सी ब्रांड में लगबग फीचर सिमिलर होता है इसमें आपको वाइफ आ भूटूथ का एक्स्टा फीचर देखने को मिलता है अगर आपके मदरबूर्ड में इन्वी वाइफई और ब्लूटूथ का फीचर मिल जाता है तो बहुत ही बैतरी है है हाई स्पीड पर इंटरनेट का इस्तिमाल कर सकते हैं साथ ही वायलेसली आप ब्लूटूथ का इस्तिमाल करके स्पीकर्स वगरा बजाना चाहते हैं तो इस तरह का पूर्ट का भी आप रिक्वार्मेंट देख सकते हैं मदरवोड में जितना फीचर्स और जितना प्रीमियम लेवल का मदरवोड सेलेक्शन करते हैं उतना ही आपका बजट बढ़ता जाता है तो अगर आपका बजट है तो यह आप प्रीमियम लेवल का या हाई लेवल के या हाई कॉन्फिग्रेशन के मदरवोड का सेलेक्शन करे अगर आपका budget नहीं है तो आप basic segment में भी जा सकते हैं लेकिन brands जैसे मैंने बता है इन सभी brands पैसे कोई सा भी brand का selection कर सकते हैं अगर आप RGB variant में motherboard लेना चाहते हैं तो RGB gaming series का भी motherboard आता है जिसमें आपको RGB variants भी देखने को मिलेंगे हैं अब बात करें SROC में तो SROC में भी AMD और Intel series में motherboard बनाती है SROC brand अगर हम भी 450 motherboard जिसमें के AMD के 5000 series तक के processor support किये जाते हैं इस motherboard भी आपको DDR4 RAM slot दिया है यानि कि DDR4 का 4 RAM slot दिया है यानि 1616GB का आप 4 RAM इजिली इसमें लगा सकते है PCI का दो slot दिया हुआ है जो कि Gen3 Gen4 दोनों support करता है ताथे इस motherboard में GIGABIT का LAN port दिया यानि कि high speed पर इस motherboard में भी आप internet access कर सकते हैं बात करें इसके output ports की तो इसमें भी आपको type C का option देखने को मिल जाता है इसका इसमाल आप कर सकते है साथी USB 3.0 का option इस motherboard में देखने को मिल जाता है और display output के लिए HDMI का और DP port दोनों का option इस motherboard में देखने को मिल जाता है अब overall में आपको ब फ्यूचर में अप्ग्रेट करना हूँ, तो कोई प्राउलम ना हो, साथ ही अभी फिलाल अगर आपका बजट कम है, तो आप दो RAM स्लोट वाले motherboard का भी सेलेक्शन कर सकते हैं, अगर बजट है आपका, तो चार RAM स्लोट वाले motherboard को सेलेक्शन कर सकते हैं, अगर आप फ्यूचर मे तो PCIe Slot, Express Slot option होना चाहिए आपके motherboard में, साथ ही एक basic requirement और ध्यान लखे, जब भी आप motherboard सेलेक्ट करें, USB 3.0 का option होना ही चाहिए, अगर आप basic, multi-purpose के लिए भी computer इस्तिमाल करना चाहते हैं, घर पे यूज़ करने के लिए भी तो 3.0 USB का option होना चाहिए, ताकि आप कोई भी ब्रैंड्स मैंने आपको बता दिया, इन 4 ब्रैंड्स में से पुईसा भी ब्रैंड का सेलेक्शन कर सकते हैं, साथ ही आप अपने requirement के हिसाब से motherboard का सेलेक्शन करें, तो ज्यादा बेतर हैं, आप gaming, editing, trading या multitasking के लिए computer लेना चाहिए, तो उस हिसाब से motherboard का सेलेक्शन करें, अगर आपको knowledge नहीं है, तो किसी भी local store में जा करके आपके knowledge gain कर सकते हैं, वरना YouTube में बहुत सारे वीडियोज आपको देखने को मिलेंगे, जो particular motherboard से related आपको details प्रोइड करते हैं, तो उन वीडियोज को देख करके भी आप समझ सकते हैं, कि आपके requirement के इसाब से कौन सा motherboard लेन नहीं है, तो आपका पूरा PC build बेकार हैं, आपको ऐसा performance और speed बिल्कुल भी नहीं मिलने माला, अमीद करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद, motherboard selections related आपका confusion दूर हो गया होगा, अगर आपके मन में अभी कोई doubt है, कुछ पूछना चाहते हैं, तो comment box में जरूर पूछे, मै आपके सभी comments का reply करूँगा, उमेद करता हूँ आज के informational वीडियो आपके लिए काफी helpful रहा होगा, वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को like करना, चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना बोले, मिलता है अगले वीडियो में किसी नी topic के साथ,